Hello students, this is Prashan Nikam, your maths educator. देखे बच्चों, तो आज हम लोग discuss करेंगे how to crack maths olympia. बच्चों, आप में से बहुत सारे बच्चे देते होंगे maths olympia, international maths olympia, IMO. और जो बच्चे नहीं देते हैं, मैं उनको कहना चाहूंगा कि आप भी दिया करो. क्योंकि बच्चों, इस exam का level बहुत है अच्छा होता है, computation भी अच्छी होती है तगड़ी, तो आपको अभी से आदत लग जाएगी. तो बच्चों, आज मैं आपको कुछ strategies बताऊंगा, how we can crack maths olympia, तो बच्चों, मैं level 1 की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि level 1 तो बहुत सारे बच्चे ऐसे easily crack कर लेते हैं, मैंने तो in fact ऐसे भी बहुत बच्चे देखे हैं, कि चलो भई, class में से top किया, gold medal भी मिल ग तो आपको हो सकता है, अच्छी scholarship मिले, आपको उसके लिए national या international लेवल पर top करना ज़रूरी है, ठीक है, तो कैसे करें बच्चों, इसका preparation, आईए जानते है strategy, ठीक है, तो yes, आप बच्चों बिल्कुल इसको crack कर सकते हो, तो इसी के regarding हम कुछ points discuss करेंगे, देखें बच्चो लास्ट वीडियो में भी मैंने आपको बताया था, focus on concept, यह तो सबसे important बात है, मतलब आप चाहे descriptive exam की तहरी कर रहे हो, competitive exam की तहरी कर रहे हो, यह point तो बच्चों सबसे important है, कि concept should be very clear, right, concept आपके clear होने ही चाहिए, इसके लिए कोई दुसरा option है ने बच्चों, बच्चों फि follow करना ही करना है, और बच्चों हाँ, और एक बात मैं आपको बताना चाहूंगा, कि यहाँ पर जो मैंने books आपको मैं बताऊंगा, वो class 8 के है, लेकिन यह सब के लिए common है, चाहे आप 8 में हो, 9 में हो, 10 में हो, 6 में, 7 में, किसी भी class में, तो मैं जो books बताऊंगा, यह books सब क के लिए common है, ठीक है, तो बच्चों सबसे पहले आपको NCRT पूरा का पूरा clear करना है, मतलब concept clear करने है, practice करनी है, ठीक है, इसके बाद आप बच्चों practice करेंगे RD Sharma, R.S. अगरबाल जैसे books से, ठीक है, इसमें आपको धेर सारे examples मिल जाएंगे, तो आप इसको भी refer कीजिए चली बच्चों, उसके बाद clear all your doubts, आपके जो भी mentor होंगे, या जिसको भी आप follow करते हो, आपके जो भी educators होगे, वहां से आप अपने सारे doubts clear कीजिए, अगर आपके कुछ doubt है, तो ये clear करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, चली बच्चों, इसके बाद और एक important point है, कि don't ignore logical reasoning मैंने देखा है बच्चों, बहुत सारे बच्चे जब IMO का या NSO का preparation करते हैं, तो वस math या science देखते है, logical reasoning के तरफ ध्यानी ने जाता है, लेकिन बच्चों, आपको ऐसा नहीं करना है, okay, please don't ignore this logical reasoning, आपको ये ये भी strong बनाना है, तो इसका preparation कैसे करे, देखिए बच्चों, इसके लिए न, आपको class wise books भी मिलते हैं, या देखिए जैसे के class 8 reasoning workbook है, या फिर आपको verbal and non-verbal reasoning का, आरे सागरवाल का book भी बच्चों, बहुत अच्चा है, आप ये भी ले सकते हो, और ये जो भी मैं आपको books बता रहो न, या आपको किसी भी leading store पे, या फिर online मिल जाएं आराम से, ठीक है, चली बच्चों, उसके बाद practice, practice and only practice, मतलब आपने anxiety किया, RD, शर्मा, आरे सागरवाल दे से books किये, logical reasoning भी किया, अब उसके बाद बच्चों, बहुत सारा practice करना है, केसे, तो उसके लिए बच्चों, आपको मिलेंगे workbook, देखिए, IMO Olympiad workbook मिल जाएगा आ और बच्चों, यहाँ पर मैं आपको एक point बताना चाहूंगा, कि कुछ बच्चे क्या करते बदा है आपको, जब इस workbook से start करते हैं, तो इस workbook से start कर दे, तो बच्चों, यह गलत बात है, यह आपको आखरे में use करना है, मतलब जब आपके anxiety हो गया, RD, शर्मा, जैसी books होग जैसे कि Brain Mapping Academy का एक book है, Talent and Olympiad book, उसके बाद बच्चों देखिए, दिशा publication का भी book आपको मिल जाएगा, तो यह सारे reference book है, चलियो, उसके बाद बच्चों हम focus करेंगे time management पे, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है, कि यार, exam तो easy था, मैं सारे questions solve कर सकता था, लेकिन time ही नहीं मि management पे आपको बहुत सारा ध्यान रखना है, ठीक है, मतलब आपको जब आप exam की तहरी करोगे तो आपको यह दिमाग में लेके चलना है, कि यार, मुझे time management भी सिखना है, या करना है, exam के time पे, ठीक है, तो बच्चों यह कैसे कर पाएंगे, उसके लिए आपके पास कुछ tips and tricks होनी चाहिए, आपको smart work करना पड़ेगा, मतलब आपने hard work कर लिया बहुत सारा, लेकिन exam में बच्चों आपको smart work भी करना पड़ेगा, मतलब ज़रूरी नहीं है, कि हर एक question step by step solve करे, तो आपके लिए न, इसके लिए आपके पास tips and tricks होनी चाहिए, तो देखे, आप में से अगर कोई student, मेरा Rankers Olympiad batch का student है, तो प्लीज वो comment करें, ठीक है, कि आपको इसका benefit हो रहा है के नहीं हो रहा है, क्योंकि मैं हमेशा tips and tricks बच्चों को देता हूँ, जबी भी हमारा कोई batch होता है न, तो वहाँ पे मैं ये बिल्कुल देता हूँ, tips and tricks, तो आप में से अगर कोई student है, Rankers batch वाला, तो प्लीज comment ज़रूर कीजिया, कि आपको इसका benefit हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, ठीक है, तो बच्चों tips and tricks पर आपको focus करना पड़ेगा, और ये tips and tricks है न, आपको experience से मिल जाएगी, ठीक है, क्योंकि इसका कोई ready made book नहीं होता है, तो या तो experience है, या आपक आपको papers मिल जाएंगे, level 1 के भी papers available है, level 2 के भी papers बच्चों available है, तो ये papers आप online purchase कर सकते हो, और जब आप इसको solve करोगे न, तो time लगा के solve कीजिएगा, मतलब आपका जो भी convenient time है, उस time पे बेटिये, और इसके लिए जो time decide क्या होता है, exam, exam का, जैसे कि मान लिए ये one hour, तो उससे जादा, एक minute भी आपको allow नहीं करना है, खुद को, मतलब खुद को, खुद का test लेना है, तो ये बहुत जरूरी है, चला बच्चों, तो ये सब कुछ आप करोगे न, बच्चों, तो definitely आप second level exam आराम से crack कर पाऊगे, तो thank you very much बच्चों, अगर आपको आज का वीडि पाय, thank you very much